Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी stories, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं, अपनी Vocabulary को improve करते हैं। साथ ही जो भी grammer दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि easy way में आपको explain कर सकूँ। साथ ही ये भी कोशिश करती हूँ कि जो भी टॉपिक मैं आपके साथ में शेयर करूँ वो थोड़ा सा डिफरेंट हो, थोड़ा सा अलग हो, जिससे आप लोगों को कुछ सीखने को भी मिले। आज हमारा टॉपिक होने वाला है About Myself के ऊपर। नॉर्मली माई सेल्फ आपने देखा है, my name is this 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 ऐसे करके होता है वो, बट ये जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, आपको इसमें कुछ नया सीखने को मिलेगा और I hope ये आपको पसंद भी आए। कैसा लगेगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। You are the only one who knows yourself best. You यानी कि आप, आर मीन्स हैं, द ओनली यानी कि केवल, वन आप केवल वो इंसान हैं या केवल वो व्यक्ति हैं। वन का मतलब मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ। हु जो, नोज यानी कि जानता है, नोज जानता है क्यों बोला, क्योंकि आपने देखा ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, ठीक है। योर सेल्फ यानी कि अपने आप को, बेस्ट मीन्स अच्छा या सबसे अच्छा। केवल आप हैं जो अपने आप को बहुत अच्छे से जानते हैं, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, या केवल आप व्यक्ति हैं जो अपने आप को बहुत अच्छे से जानता है, ऐसे भी आप बोल सकते हैं। Everyone around you, everyone यानी कि हर कोई, अराउंड यू आपके आसपास, हैज़ डिफरेंट थिंग्स, डिफरेंट यानी कि अलग-अलग, थिंग्स यानी कि उसके पास में चीज़ें हैं, टू टेल बताने के लिए, अबाउट यू आपके बारे में। हर किसी के पास या हर एक के पास में आपके बारे में बताने के लिए अलग-अलग चीज़ें या अलग-अलग बातें हैं। इस तरीके से आप सिंपली इसको बोल सकते हैं। एवरीवन अराउंड, अराउंड का मतलब चारों ओर भी होता है और आसपास भी होता है, ठीक है। बट लेकिन only you know your true self, only you यानी कि केवल आप, नो जानते हैं, योर ट्रू सेल्फ आप अपने स्वयं को, अपने आप को सबसे अच्छे से जानते हैं, या सच में आप क्या हैं वो अपने आप को आप जानते हैं, इस तरीके से। There are billions of people, there means होता है यहाँ, बट कई बार हमारे को जब सेंटेंस बनाने के लिए करेक्ट सब्जेक्ट नहीं मिलता है तब हम देयर का यूज़ भी करते हैं, ठीक है। आर बिलियंस ऑफ पीपल यानी कि अरबों लोग हैं, ऑन दिस प्लानेट इस ग्रह पर अरबों लोग हैं, एंड और every person has a different purpose. Every person यानी कि हर व्यक्ति का, हैज मीन्स है अ डिफरेंट पर्पस, डिफरेंट यानी कि अलग या भिन्न पर्पस उसका हर व्यक्ति का, हमारे जो मतलब इस तरीके से आप बोल सकते हैं कि इस ग्रह पर अरबों लोग हैं और हर व्यक्ति का अलग उद्देश्य है। Each person finds their mission differently and has a different journey. Each person यानी कि ईच मीन्स होता है हर एक पर्सन यानी कि व्यक्ति, हर एक पर्सन फाइंड्स यानी कि ढूंढता है या खोजता है, फाइंड मीन्स ढूंढना या खोजना दोनों ही होता है। देयर मिशन उनका मिशन खोजता है या ढूंढता है, डिफरेंटली यानी कि अलग ढंग से। हर व्यक्ति यानी कि हर एक व्यक्ति अपना मिशन जो है अलग तरीके से या अलग ढंग से खोजता है, and has a different journey और उनकी एक अलग यात्रा होती है। डिफरेंट यानी कि अलग, जर्नी मीन्स यात्रा, उनकी एक अलग यात्रा होती है। दस इसी प्रकार या इस प्रकार when I write about myself, when जब आई राइट मैं लिखता हूँ, About Myself, अबाउट मीन्स के बारे में, माई सेल्फ यानी कि मेरे बारे में, जब मैं मेरे बारे में लिखता हूँ, I write about my journey, I write मैं लिखता हूँ। ये भी हमारे प्रेजेंट इंडेफिनिट के सेंटेंस हैं जहाँ पर आप देखेंगे is are am was were इस तरीके के वर्ब का हेल्प यूज़ नहीं होता है सिंपली, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है तो सिंपली वो हमारे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होते हैं। I read about my journey, मैं मेरी यात्रा के बारे में लिखता हूँ। एंड और व्हाट मेक्स द पर्सन, और क्या व्यक्ति बनता हूँ, I am because of the journey, मैं हूँ बिकॉज यानी कि बिकॉज ऑफ के कारण, ऑफ द ट्रिप, इस यात्रा के कारण मैं क्या हूँ, मैं वो भी लिखता हूँ। बिकॉज के साथ में जब ऑफ आ जाता है तो इसका मीनिंग होता है के कारण, ठीक है, ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा, बिकॉज ऑफ मीन्स के कारण, ऑफ द यात्रा, मैं इस ट्रिप के कारण मैं क्या हूँ, मैं वो भी लिखता हूँ। अब देखिए सिंपली यात्रा का मतलब ट्रिप भी हो गया और जर्नी भी हो गया, ठीक है। I try to be myself, I try मैं कोशिश करता हूँ, टू बी यानी कि होने की, माई सेल्फ मैं जैसा हूँ मैं वैसा होने की कोशिश करता हूँ, इस तरीके से आप इस सेंटेंस को बोल सकते हो, या आप जैसे भी बोल सकते हैं कि मैं स्वयं जैसा हूँ मैं वैसा होने की कोशिश करता हूँ। बी पैशनेट मैं उत्साही होने की, अबाउट माई ड्रीम्स मेरे सपनों के लिए, अबाउट यानी कि मेरे सपनों के बारे में उत्साहित होने की कोशिश करता हूँ, एंड हॉबीज़ और मेरे शौक को लेकर के मैं उत्साहित होने की कोशिश करता हूँ। लिव ऑनेस्टली ईमानदारी से जीने की, एंड वर्क हार्ड कड़ी मेहनत करने की, to achieve all that I want to make, to achieve यानी कि प्राप्त करना या हासिल करना, जो भी मैं हासिल करना चाहता हूँ या मैं प्राप्त करना चाहता हूँ, ठीक है, इस तरीके से कि जो भी मुझे हासिल करना है, मुझे प्राप्त करना है, ऑल दैट आई वांट जो भी मैं चाहता हूँ, टू मेक करना, मेक मीन्स करना या बनाना दोनों होता है, ये चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा आपकी, मेक मीन्स तो बनाना होता है, मेक मीन्स करना भी होता है कि जो भी मैं करना चाहता हूँ उसे हासिल करने के लिए मैं कोशिश करता हूँ। आई एम अ स्टूडेंट मैं एक विद्यार्थी हूँ, हु लिव्स जो रहता है या जो रहता है, इस तरीके से बोल सकते हैं, या मैं एक विद्यार्थी हूँ जो रहता हूँ इन बैंगलोर, मैं बैंगलोर में रहता हूँ, बैंगलोर सिटी, मैं बैंगलोर शहर में रहता हूँ, with my family, with means होता है साथ, माई फैमिली यानी कि मेरे परिवार के साथ रहता हूँ। तो पूरे सेंटेंस को सिंपली हम कैसे पढ़ेंगे, मैं एक विद्यार्थी हूँ जो बैंगलोर सिटी में अपने परिवार के साथ रहता हूँ या बैंगलोर शहर में अपने परिवार के साथ रहता हूँ। All my friends are from the city too, all my friends मेरे सभी दोस्त, ऑल मीन्स सभी, माई फ्रेंड्स यानी मेरे के सभी दोस्त, आर मीन्स है फ्रॉम द सिटी टू, मेरे सभी दोस्त भी इसी शहर से हैं। Like many people who are resident of the town, like यानी कि की तरह, मैनी पीपल बहुत से लोगों की तरह, हु आर रेजिडेंट्स।
बहुत सौ के लोगों की तरह जो रेजिडेंट्स यानी कि जो निवासी हैं ऑफ द टाउन, जो इस शहर के निवासी है। My family also has migrated from North India. My family यानी कि मेरा परिवार, ऑल्सो मीन्स भी, हैज़ माइग्रेटेड यानी कि वो जा बसा, from the North India, North India से जा बसा, टू कम आकर, एंड सेटल हेयर और यहाँ पर रुक गया। ठीक है, माइग्रेटेड मीन्स आप समझ सकते हैं कि जब कोविड हुआ था तो बहुत सारे लोग एक शहर से दूसरे शहर गए थे, उनको हम माइग्रेटेड पर्सन कहते हैं, जो कहीं और के होते हैं और कहीं और जाकर के रहने लगते हैं क्योंकि उनको जीवन यापन करना होता है अपना उनको तरह। ठीक है, I did my schooling in twelfth in a school in the city. I did मैंने की, माई स्कूलिंग मेरी शिक्षा, स्कूलिंग का मतलब भी शिक्षा होता है, ये चीज़ याद रखिएगा। इन ट्वेल्थ मैंने अपनी बारहवीं तक की शिक्षा की, in a school in the town, इस इन द सिटी, शहर के, अ, शहर के ही स्कूल से मैंने अपनी बारहवीं की शिक्षा की। नाउ अब आई एम डूइंग, मैं कर रहा हूँ, माई बैचलर्स मेरी बैचलर्स इन द टाउन, अब मैं शहर में अपने बैचलर्स कर रहा हूँ। आई होप ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। बहुत ही सिंपल सा है, बहुत ही बेसिक सा है, बट एक चीज़ मैं आपको हमेशा कहती हूँ, जब भी आप कोई भी essay लिखते हैं या कोई भी paragraph लिखते हैं, अगर आप उसकी शुरुआत थोड़ा सा डिफरेंट वे में करते हैं तो आपके टीचर को भी वो चीज़ अच्छी लगेगी और आपके लिए भी कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए हो जाएगा। आपको ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करती हूँ जो भी टॉपिक या जो भी चीज़ें मैं आपके साथ में शेयर करूँ वो थोड़ी सी डिफरेंट हो और आपके काम की ज़रूर हो। आज के थ्री words हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाने हैं और कमेंट बॉक्स में लिखना है। फर्स्ट वर्ड है हमारा आज का पर्पज़ यानी कि उद्देश्य। सेकेंड वर्ड है ऑनेस्टली, ईमानदारी से। थर्ड वर्ड है माइग्रेटेड यानी कि कहीं और जा बसना, ठीक है, जाकर के रहने लग जाना कहीं और पर। इन तीनों ही वर्ड से आपको सेंटेंस बनाने हैं, कमेंट बॉक्स में लिखना है। प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए अगर आप अपने आप को improve करना चाहते हैं, क्योंकि मेरे बोलने से या किसी और के बोलने से आप कभी improve नहीं कर पाएंगे जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे। आज के थ्री वर्ड हैं डिक्टेशन के। फर्स्ट वर्ड है हमारा बिलियंस, सेकेंड वर्ड है डिक्टेशन का पैशनेट एंड थर्ड वर्ड है अचीव। फर्स्ट वर्ड है बिलियंस, सेकेंड है पैशनेट एंड थर्ड है अचीव। इन तीनों ही वर्ड को भी आपको डिक्टेशन में लिखना है, इनकी स्पेलिंग लिखनी है। डिक्टेशन वर्ड का मतलब होता है कोई भी वर्ड की स्पेलिंग को लिखना, ठीक है। आई होप ये टॉपिक पसंद आया है, कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं कोई और टॉपिक मैं आपके साथ में शेयर करूँ, आप वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching and thanks for your time.